India's best learning app.
Hello and welcome back बच्चों, हम लोग क्लास टेंथ के मैथ्स को पढ़ रहे हैं, जिसमें हम लोग रैशनल नंबर पढ़ रहे थे। रैशनल नंबर पे हमने बहुत सारे थियोरेटिकल पोर्शंस को कंप्लीट करा हुआ था और आज हम लोग देखने वाले हैं बच्चों आर एस अग्रवाल का एक्सरसाइज वन सी। तो फटाफट वीडियो को पॉज करो, कॉपी किताब लेकर सामने बैठो और हेडिंग लगाओ। ये हमारा आर एस अग्रवाल का सॉल्यूशन चल रहा है चैप्टर वन का, हम लोग करने वाले हैं अभी एक्सरसाइज वन सी। इससे पहले हमने बहुत सारी चीज़ों को करा हुआ है, वन ए वन बी वगैरह। बच्चों, इस एक्सरसाइज में जो क्वेश्चंस हैं वो कुछ इस तरीके से क्वेश्चंस आपको मिलेंगे कि आपके सामने फ्रैक्शंस दिए हुए रहेंगे, आपको उनको सम करना होगा, सब्सट्रैक्ट करना होगा, इन सब चीज़ों पर बेस्ड। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन होगा वो होगा ऐड द फॉलोइंग नंबर्स पे based, add the following numbers पे बेस्ड क्वेश्चंस। जैसे सपोज करो कोई क्वेश्चन ऐसा लिखा हुआ है कि माइनस टू बाई फाइव और फोर बाई फाइव आपको इसको ऐड करना है। तो बच्चों, जब आपको ऐड करना होता है तो आप बीच में एक ऑपरेटर लगाते हो प्लस का, यानी अब हम लिखेंगे minus two by five plus four by five. तरीका क्या होगा, तो नीचे वाले दोनों चीज़ का एलसीएम लेंगे और फिर उसको इससे डिवाइड लगाएंगे और इससे मल्टीप्लाई करेंगे, तो सेम वैल्यू रह जाएगा यहाँ पर, और जब सॉल्व कर लोगे आप इसको तो ये हो जाएगा आपका टू बाई फाइव। समझ में आ गया। कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी हो सकते हैं जो थोड़े से उटपटांग हो। कहने का मतलब क्वेश्चन में दिया हुआ रहेगा फाइव बाई सिक्स, ये क्वेश्चन नंबर फाइव है, और फिर दूसरा नंबर, दूसरा नंबर दिया हुआ रहेगा माइनस वन बाई सिक्स। अभी भी आपको ऐड ही करना है, तो बीच में लगाओगे प्लस का साइन, लेकिन ये जो माइनस है वो इस प्लस को माइनस कर देगा। That means five by six plus minus का वन बाई सिक्स, अगेन आप इसको लिखोगे five by six minus one by six, मतलब तुम कर तो रहे थे ऐड, लेकिन ये हो क्या गया सब्सट्रैक्ट। एलसीएम ले लोगे तो सिक्स आएगा, five minus one that is four by six, two by three इसका आंसर हो जाएगा। तो आई होप आपको समझ में आ जाएगा। इस तरह का क्वेश्चन कोई भी रहेगा बना लोगे। हम लोग एक और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखो फटाफट से लिखा हुआ है minus seventeen by fifteen and minus one by fifteen. यहाँ पे प्लस लिखोगे लेकिन ये माइनस इसको माइनस कर देगा, तो एलसीएम ले लोगे तो आ जाएगा फिफ्टीन और यहाँ माइनस सेवनटीन माइनस वन। तो in this way you have to say that that is minus eighteen upon fifteen. इसको सॉल्व करके बना थ्री से काट लोगे तो सिक्स अपॉन फाइव के आसपास में इसका आंसर आ जाएगा। बच्चों दूसरा क्वेश्चन जो होगा वो इस तरीके से होगा, आपको नंबर्स को ऐड ही करना होगा लेकिन इसमें एलसीएम सेम नहीं होंगे। अभी इससे पहले क्या था, एलसीएम सेम होता था ना, लेकिन अब एलसीएम सेम नहीं रहेगा। तो जब एलसीएम सेम नहीं रहेगा तो क्या करेंगे, देखो फटाफट, जब हमारा एलसीएम सेम नहीं होगा तब हम क्या क्या कर सकते हैं। एक सेकेंड बस वेट करो, थोड़ा सा मैं इसको साफ कर दूं पहले।
चलिए, तो दैट इज़ फ्रैक्शन का एडिशन सब्सट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन आपको ये सिखाना चाह रहा है। मान के चलो कोई क्वेश्चन ऐसा है, लिखा हुआ है three by four and minus three by five, LCM तो सेम है नहीं, प्लस कर दो, ये माइनस इसको माइनस कर देगा, that is three by four minus three by five. तरीका क्या होता है, इन दोनों का ले लो एलसीएम, फोर और फाइव का एलसीएम लोगे कितना आ जाएगा ट्वेंटी, उसको इससे डिवाइड लगाओगे तो फाइव और फिर उसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो फिफ्टीन, माइनस इससे डिवाइड लगाओगे फोर, इससे मल्टीप्लाई करोगे ट्वेल्व, दैट इज माइनस, जब इसको सॉल्व कर लोगे तो थ्री बाई ट्वेंटी इसका आंसर आ गया। तो इस तरीके से आप चीज़ों को सॉल्व कर सकते हो। एक और क्वेश्चन हम लोग कर लेते हैं इसका। देखो ये क्वेश्चन है लास्ट वाला फाइव थ्री एट, सपोज करो टू में तुमको ऐड करना है माइनस फाइव बाई फोर को, तो आई होप कि आपने एलसीएम निकालना सीखा है क्लास सेवन में, अगर नहीं सीखे हो तो इसको बढ़िया से पहले रिवाइज करो। तो देखो यहाँ टू के नीचे कुछ नहीं है तो वन है, तो आप लिखोगे two by one plus minus five by four, ये माइनस इसको माइनस कर देगा, दैट मीन्स हम इसको अगेन कह सकेंगे क्या कि two by one minus five by four, LCM ले लो वन फोर का फोर होगा, इसको इससे डिवाइड लगाओ तो फोर ही रहेगा, इससे मल्टीप्लाई करो फोर टू जा एट हो जाएगा, माइनस फोर फोर को डिवाइड लगाओ वन आएगा, वन फाइव को मल्टीप्लाई करो फाइव हो जाएगा, तो आंसर हो गया three by four. That solve. चलिए अब कुछ क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री, वो जो आपको वेरीफाई पे बेस्ड क्वेश्चंस हैं। किस पे बेस्ड क्वेश्चंस हैं? तो वेरिफिकेशन पे बेस्ड क्वेश्चंस हैं। देखते हैं उसको हम लोग क्या कह रहा है ये, समझिए। वेरिफिकेशन पे बेस्ड क्वेश्चन किस तरीके से है, आपको कह रहा है कि minus twelve by five plus two by seven, verify करिए कि ये two by seven plus minus twelve by five के बराबर है। बच्चों ये कुछ नहीं है, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है, A plus B B plus A करके बता रहा है, तो ऑब्वियसली ये होगा ही क्योंकि जो एडिशन होता है वो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को फुलफिल करता है। लेकिन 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 यहाँ जो है सो चीज़ें थोड़ी सी डिफरेंट है, करके देखो इसको। चलो सॉल्व करो इसको फटाफट से। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो नीचे फाइव और सेवन के लिए एलसीएम लोगे तो थर्टी फाइव आ जाएगा, यहाँ लिखोगे क्या सेवन और फाइव डिवाइड लगाओगे तो सेवन बचेगा और ट्वेल्व को सेवन से मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस एटी फोर आएगा, प्लस सेवन को फाइव से डिवाइड लगाओगे थर्टी फाइव से फाइव मिलेगा, फाइव टू या टेन होगा। सॉल्व कर लोगे इसको तो आ जाएगा minus seventy four by thirty five. जबकि इसको जब सॉल्व करोगे तो सेवन फाइव का एलसीएम थर्टी फाइव, यहाँ पर फाइव टू ज़ा टेन माइनस एटी फोर। जब इसको सॉल्व करोगे तो आप फिर से आपको मिलेगा minus seventy four upon thirty five. तो दैट मीन्स दोनों क्या हो गया, सेम हो गया। हमने देखा कि दोनों ही कैसे हो रहे हैं, सेम हो रहे हैं। नाउ आपने इस तरह से क्वेश्चंस को वेरीफाई करा। एक और क्वेश्चन हम लोग करते हैं बच्चों, इसके लास्ट वाला क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर फोर। देखो कह रहा है कि two by minus seven plus twelve upon minus thirty five is equal to होना चाहिए twelve upon minus thirty five plus two by minus seven. देखो डिनोमिनेटर में माइनस नहीं, इसको ऊपर भेज दो तो ये हो जाएगा माइनस टू बाई सेवन, ये हो जाएगा, इसको सॉल्व करो फटाफट, ये होगा माइनस टू बाई सेवन और ये होगा minus twelve by thirty five, इधर हो जाएगा minus twelve by thirty five और माइनस टू बाई सेवन। तो देखो जो चीज़ यहाँ वही चीज़ यहाँ भी है, तो दोनों ही सेम ही होगा, फिर भी सॉल्व कर लो। थर्टी फाइव और सेवन का एलसीएम थर्टी फाइव होता है, सेवन से मल्टीप्लाई करके फाइव आएगा, माइनस टेन माइनस ट्वेल्व, इधर भी थर्टी फाइव होगा, इधर माइनस ट्वेल्व माइनस टेन। तो जब इन दोनों को देखोगे तो ये भी होगा twenty two upon thirty five और ये भी होगा twenty two upon thirty five, दोनों हो गया इक्वल। तो इस तरह के कोई भी क्वेश्चन अगर आपको दिया हुआ रहेगा तो आई होप कि आपको चीज़ें समझ में आ जानी चाहिए।
चलिए उसके बाद देखो फिर जो क्वेश्चन बेस्ड है वो आपको एसोसिएटिव प्रॉपर्टीज़ पे बेस्ड क्वेश्चन है। वो क्या कहता है, देखो ध्यान से समझो आप इस बात को। Three by four plus minus two by five ये अंदर में है और बाहर में है माइनस सेवन बाई टेन। तो पहले आप इसको सम करोगे और तब इसमें इसको सम करोगे। और फिर दूसरी तरफ क्या कर रहा है, थ्री बाई फोर को अकेले रखा है और प्लस में अगेन इन दोनों को अंदर रखा है माइनस टू बाई फाइव को और plus minus seven by ten को। तो पहले तो इन दोनों को सम करके इसमें जोड़ो या फिर इसको अलग रख के इन दोनों को सम करके इसमें जोड़ो, तो बात बराबर होगा। इस तरीके से आप वेरीफाई कर लोगे इसको तो दोनों ही सेम आ जाएगा। ठीक है बच्चों, दूसरी बात फिल इन द ब्लैंक्स पे आओ, क्वेश्चन नंबर फाइव को देखो क्या कह रहा है। इसमें आपको क्वेश्चन इस तरीके के गिवन है, लिखा हुआ है minus thirteen upon seventeen plus minus twelve upon five is equal to minus twelve upon five plus something. एक बात बताओ, ये दोनों ही बराबर है ना, तो एक पोर्शन तो इसमें तुमको दिख ही रहा है, तो दूसरा मिसिंग है वो कौन सा होगा, ये वाला होगा। दैट मीन्स यहाँ क्या होगा, माइनस थर्टीन अपॉन सेवनटीन। तो इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। दूसरी बात, क्वेश्चन नंबर सिक्स में आओ। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है, ध्यान से समझो। सिक्स में कह रहा है आपको फाइंड करना है एडिटिव इनवर्स। क्या फाइंड करना है, तो एडिटिव इनवर्स। जल्दी से बताओ एडिटिव इनवर्स होता क्या है। बच्चों एडिटिव इनवर्स ये वैसा नंबर होता है जो उस नंबर में जुड़ करके उस नंबर को कर दे क्या, जीरो। ध्यान से समझो, जैसे मान लो कोई नंबर ए है ना, तो इसका एडिटिव इनवर्स क्या होगा, माइनस ए। वैसा नंबर जो इसमें जुड़ करके इसको क्या बना दे, जीरो। समझ में आ रही है बातें। जैसे पहला नंबर है वन बाई थ्री, तो आप इसमें क्या जोड़ दोगे, सपोज करो x बनेगा क्या, जीरो। अब इसको इधर लेके जाओ, दैट मीन्स कि x is equal to minus one by three. तो इसका मतलब है कि यहाँ पर कौन सा वैल्यू आएगा, माइनस वन बाई थ्री का। आप ट्रिक सीख लो कि जो वैल्यू यहाँ है उसी वैल्यू को यहाँ रखना है साइन बदल करके। कल को मान लो यहाँ पर दिया हुआ है माइनस थ्री बाई एलेवन, तो आप यहाँ क्या लिखोगे, प्लस थ्री बाई एलेवन, हो जाएगा ऑटोमेटिक जीरो। अगर मान लो दिया हुआ है जीरो, तो उसका एडिटिव अगर आपसे पूछ रहा होगा, सपोज करो दे दिया जीरो, तो जीरो का जीरो ही रहेगा क्योंकि जीरो में जीरो ही जोड़ के जीरो मिलेगा हमको। तो एडिटिव इनवर्स आपने निकालना सीखा। चलो ये था हमारा बच्चों एडिशन पे बेस्ड क्वेश्चंस। अब आ जाते हैं सब्सट्रैक्शन पे। देखिए सब्सट्रैक्शन पे जो क्वेश्चन होगा कुछ नहीं करना उसमें, सपोज करो लिखा हुआ है थ्री बाई फोर, हाँ थोड़ा सा क्वेश्चन को पढ़ना, कह रहा है कि three by four from one by three, three by four from one by three, तो फ्रॉम जिसमें से कह रहा है ना उसमें से घटाओ, दैट मीन्स कि one by three minus three by four, three four का LCM twelve, that is four minus three, that is one by twelve. तो इन बातों को याद रखिएगा, बहुत ही ईजी चीज़ें हैं। क्लास सिक्स और सेवन में आप ऑलरेडी इसको बना चुकते हो, पढ़े हुए रहते हो, थोड़ा सा प्रैक्टिस करोगे समझ में आ जाएगा। Using the rearrangement property find the sum. Question number eight कह रहा है कि रीअरेंजमेंट प्रॉपर्टी को फुलफिल करके आप सम निकालिए। जैसे कि एक दिया हुआ है four by three plus three by five plus Minus two by three plus minus eleven by five. अब करना क्या होगा हमको, जल्दी से बताओ फटाफट। रीअरेंजमेंट प्रॉपर्टी में क्या करना होगा, क्या क्या कर सकते हैं हम। देखो फोर बाई थ्री यहाँ पर है और टू बाई थ्री यहाँ पर है, तो दो एलसीएम जिसका जिसका एक जैसा है उसको एक पास में रख लो। लिखो four by three minus two by three plus three by five minus eleven by five, LCM दोनों का सेम है, तो यहाँ थ्री थ्री का LCM three, four minus two two plus five five का एलसीएम फाइव, थ्री माइनस वो करोगे तो आ जाएगा तुम्हारा इधर पर यहाँ पे माइनस एट। अब थ्री और फाइव का ले लो एलसीएम, तो ये तुम्हारा हो जाएगा फिफ्टीन, यहाँ पर फाइव टू जा टेन प्लस फाइव थ्री जा फिफ्टीन, थ्री एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, माइनस का ट्वेंटी फोर। सॉल्व कर लोगे तो इस तरीके से तुम्हारा माइनस फोर्टीन अपॉन फिफ्टीन कुछ आंसर मिल करके आ जाएगा। तो इस तरह के क्वेश्चंस भी आप सॉल्व कर लोगे। क्वेश्चन नंबर एट हो गया। अब क्वेश्चन नंबर नाइन पे जाओ। क्या कह रहा है कि sum of two rational number is minus two, one of them is, देखो अब सेम ही क्वेश्चन है, सब्सट्रैक्शन ही है, लेकिन प्रॉब्लम्स बेस्ड है। प्रॉब्लम्स बेस्ड कहने का मतलब एग्जैक्ट आपको डेटा नहीं दे करके लैंग्वेज दिया है। कह रहा है कि sum of two rational numbers, एक रेशनल नंबर है, देखो एक रेशनल नंबर यहाँ है और एक यहाँ है, और दोनों का सम दिया हुआ है टू, जिसमें से एक है माइनस फोर्टीन अपॉन फाइव, दूसरा को मान लो एक्स, इसको इधर लेके जाओ तो क्या होगा, x is equal to two plus fourteen upon five, solve कर लो इसको, LCM five, five two ten ten plus fourteen, twenty four upon five हो गया इसका आंसर। तो ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। टेन वैसा ही, टेन क्वेश्चन नंबर सेम ही है, what number should be added. हाँ क्वेश्चन नंबर इलेवन देखो, इलेवन पे क्या कह रहा है वो देखो, ये था टेन नंबर, सॉरी नाइन नंबर, अब इलेवन आओ। इलेवन कह रहा है कि what number should be added to five by eight, five by eight में किस नंबर को ऐड किया जाए ताकि वो बन जाए माइनस थ्री बाई टू। तो मान लो कि एक्स को ऐड किया जाए, फिर इसको इधर लेके जाओ तो ये भी हो जाएगा minus five by eight, LCM ले लोगे एट, इधर हो जाएगा तुम्हारा four, twelve minus five, that is minus seventeen by eight इसका आंसर। ठीक है ना, मैं थोड़ा सा फास्ट कर रहा हूँ, तो मेरा मकसद ये नहीं है कि आपको डिमोरलाइज करना, ताकि आप थोड़ा सा मेहनत करें। उससे क्या फ़ायदा होगा कि अभी तुम्हारे पास समय है, अभी तुम एट्थ में हो, अभी अगर तुम एक साल जम के मेहनत कर लोगे ना मैथ्स के ऊपर में, तो आने वाले टाइम में तुम्हारा मैथ्स बहुत ही स्ट्रांग हो जाएगा। और मैथ्स स्ट्रांग करना ही करना है, उसका कोई दूसरा विकल्प नहीं है। आप कुछ भी करो लाइफ में, इंजीनियरिंग, मेडिकल, जनरल कंपटीशन, कुछ भी करो, मैथ्स अगर आपका अच्छा है तो आपको चीज़ें बहुत जल्दी समझ में आएंगी। और मैथ अच्छा होना ही चाहिए आपके माइंड के एक्सरसाइज के लिए, कैलकुलेशन आपका फास्ट होना ही होना चाहिए। मैंने हम लोगों ने खुद ही इस चीज़ को फील करा है कि जिन बच्चों का मैथ्स बहुत अच्छा होता है उनका सक्सेस रेशियो बहुत ज़्यादा ज़्यादा होता है रिस्पेक्ट टू अदर बच्चों के। तो थोड़ा सा आप इस चीज़ों पर प्रैक्टिस करिए अभी सही। इलेवन के बाद ट्वेल्व नंबर है, वो सेम क्वेश्चन है, देख लेना। Question number thirteen same question है, व्हाट्स नंबर should be subtracted वगैरह वगैरह करके हैं। अब ध्यान से समझो, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखो ध्यान से, फोर्टीन पे कुछ लॉजिकल क्वेश्चन हैं, हम करवाते हैं इसको।
फोर्टीन में देखो क्या कह रहा है। विच नंबर सबसे पहला क्वेश्चन कह रहा है कि which number which rational number is its own additive inverse कौन सा ऐसा रेशनल नंबर है जो खुद का ही एडिटिव इनवर्स होता है? तो ज़ीरो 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 का ही क्या होता है? एडिटिव इनवर्स होता है। दूसरा कह रहा है कि is the difference of two rational number is rational क्या दो रेशनल नंबर का डिफरेंस रेशनल नंबर होगा? ज़रूरी है? तो हम कहेंगे कि हाँ बिल्कुल ऐसा हो सकता है है ना? अगर मान लो एक नंबर है टू बाई थ्री एक है थ्री बाई टू डिफरेंस निकालेंगे तो ये भी तो रेशनल नंबर ही आएगा, बिल्कुल। Is addition commutative on rational numbers हाँ होगा। कॉम्यूटेटिव क्या होता है? ए प्लस बी कर लो तो बी प्लस ए करोगे बात अभी हमने देखा था। एसोसिएटिव लॉ भी यहाँ पर फुलफिल हो रहा था। सब्सट्रैक्शन कॉम्यूटेटिव नहीं होगा। जैसे मान लो मैंने कहा टू बाई थ्री सब्सट्रैक्शन क्या फिर से सुनो। इज़ सब्सट्रैक्शन ये सब मैंने थ्योरी में आपको करवाया हुआ है। आप इन चीज़ों को एक बार फिर से जाके वहाँ पर देखोगे ना तो कवर हो जाएगा। तो बच्चों, इस तरीके से हमारा एक्सरसाइज वन सी खत्म हो गया। अब हम देखेंगे वन डी वन डी में जो क्वेश्चंस हैं, वो कुछ इस तरीके के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे मल्टीप्लिकेशन पे बेस्ड मतलब एडिशन और सब्सट्रैक्शन के बाद अब जो चीज़ें आपको दिखाई देंगी वो किस पर बेस्ड तो मल्टीप्लिकेशन पे। देखो फ्रैक्शन एक जगह पर रेशनल नंबर ऐसा रहेगा ए बाई बी और दूसरा मान लो ऐसा है सी बाई डी जब आपको मल्टीप्लाई करना है तो आप न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से करना और डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से। यहाँ पे क्या लिखोगे? A into C upon B into D तो क्या हो जाएगा ये? A C upon B D समझ में आ गया? अगर यहाँ साइन है तो उस साइन को भी आप आपस में मल्टीप्लाई करोगे, उसको छोड़ोगे नहीं। अब इस तरह से क्वेश्चन देख लो क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है? थ्री बाई फाइव को मल्टीप्लाई करना है माइनस सेवन बाई एट से। तो ऊपर वाले को ऊपर वाले से करो, कितना हो जाएगा? ट्वेंटी वन यहाँ माइनस यहाँ प्लस तो क्या हो जाएगा? माइनस और नीचे एट फाइव जा फोर्टी। ये सब आता है ना, प्लस को करोगे माइनस से तो क्या हो जाएगा? माइनस। माइनस को करोगे प्लस से तो क्या होगा? माइनस। माइनस को करोगे माइनस से तो क्या होगा? प्लस। अब प्लस को प्लस से तो क्या होगा? प्लस। सेम साइन जब जब रहेगा, आंसर प्लस आएगा। अपोजिट जब जब रहेगा तब तब माइनस आएगा। याद रखना। क्वेश्चन नंबर टू देखो, माइनस नाइन बाई टू को कर रहे हैं फाइव बाई फोर से, जल्दी से बताओ। हाँ अगर कटने वाला होगा तो काट भी लेंगे हम लोग इसमें। नाइन फाइव जब minus forty five upon eight. Solve हो गया। चलो उसके बाद देखो फिर। दूसरे तरह के जो क्वेश्चंस दिखाई देंगे आपको वो कुछ इस तरीके से कि इसमें टोटल ट्वेल्व क्वेश्चन आप कर लेना सबको, मैं लास्ट कर देता हूँ ट्वेल्व नंबर। कह रहा है कि माइनस थर्टीन अपॉन फाइव को मल्टीप्लाई कर रहा है माइनस टेन से, तो नीचे कुछ नहीं है तो वन लगा लो। ये माइनस और माइनस क्या हो गया? प्लस थर्टीन टेन जा क्या हो जाएगा आपको? वन थर्टी बाई फाइव। इसको सॉल्व कर लेना तो ये जाएगा तुम्हारा ट्वेंटी सिक्स अपॉन बस ट्वेंटी सिक्स, याद रखना इसको। Now verify each of the following, verify करने के लिए बोल रहा है, एक जगह पे दिया हुआ है three by seven into minus five by nine और दूसरी जगह दिया है minus five by nine into three by seven. तो कोई दिक्कत नहीं, इसको इससे करो फिर भी minus fifteen upon sixty three और इसको इससे करो फिर भी minus fifteen upon sixty three, तो ये भी सही है। तो ये सब चीज़ें इस तरह से आप सॉल्व कर लोगे। फिर वेरीफाई करने के लिए ही है तो वो भी आप सॉल्व कर लेना, उसमें तीन तीन चीज़ें दी हुई हैं। फिल इन द ब्लैंक्स है, चलिए फिर उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या कह रहा है? मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स ढूँढने के लिए बोल रहा है। देखो बच्चों मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स हम लोग किसको बोलते हैं? बताइए तो फटाफट से, क्या होता है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स? अगर कोई नंबर गिवन है तो उसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स कहने का मतलब कि उसको वैसा नंबर होना चाहिए, जैसे मान लो कोई नंबर गिवन है ए बाई बी तो आप इसमें कुछ इस तरीके से चीज़ों से मल्टीप्लाई करो कि रिजल्ट आ जाएगा वन। तो कैसे करना होगा? उल्टा से, यानी बी ऊपर रहना चाहिए ए नीचे होना चाहिए। सपोज करो दे दिया थर्टीन अपॉन ट्वेंटी फाइव तो कैसे करेंगे? ट्वेंटी फाइव अपॉन थर्टीन से तब ना twenty five twenty five cancel thirty nine cancel हो जाएगा वन, ठीक है ना? तो इस तरीके से इन सारे ही क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर लेना। बच्चों, किन्हीं को अगर लग रहा है कि सर आप सॉल्व नहीं कर रहे हैं सारा क्वेश्चन, तो हम सॉल्व करने के लिए कर सकते हैं, और मैंने पिछले तक वीडियोस में करा भी था, लेकिन मैं इस बार इन सारी चीज़ों में जानबूझ के नहीं कर रहा हूँ कि ये प्रैक्टिस वाला सेक्शन है। अगर मैं यहाँ भी मैं खुद से ही कर दूँगा तो आपको चीज़ें अभी अच्छी तो लगेंगी, लेकिन ये आपके साथ आ, बुरा होगा। कहने का मतलब सब काम अभी हम अगर मैं कर ही दिया, मैंने सारे को सॉल्व ही कर दिया, तो फिर आप खुद से सॉल्व नहीं करोगे और आपको चीज़ें याद नहीं। यहाँ मेहनत करना है, जहाँ जहाँ मेहनत करना होगा वहाँ वहाँ मैं अपना मेहनत नहीं करूँगा, आपसे करवाऊँगा। तो अभी आपके पास बुक उठाइए फटाफट, exercise one A B C D चारों का चारों, और ई एफ जहाँ तक भी है, जी एस सी जहाँ तक भी है, वो सबको सॉल्व करो। मैं बस एक बार आपको हिंट दे देता हूँ, समझा देता हूँ सारी चीज़ों को। इस तरीके से हम लोगों ने ए बी सी और डी को करा हुआ है। हम लोग देखेंगे अब ए ई एक्सरसाइज वन का जो ई वाला पोर्शन है उसमें देखते हैं क्या नया पूछ रहा है। ये डिवीजन पे बेस्ड क्वेश्चन है, इसमें बस आपको एक लॉजिक समझना है, मैं बताता हूँ आपको बस एक मिनट में। देखो ध्यान से, ध्यान से समझो। ए बाई बी को अगर मल्टीप्लाई करना होता सी बाई डी से, तो मैंने आपसे कहा कि आप इसको इससे करना और इसको इससे करना, तो क्या लिखोगे आप? A C by B D. दरअसल बच्चों डिवीजन भी एक तरह का मल्टीप्लिकेशन ही होता है। अगर मान लो मैंने कहा कि ए बाई बी को डिवाइड करो सी बाई डी से, तो आप डिवाइड नहीं करोगे, आप मल्टीप्लाई करोगे। और याद रखो डिवाइड के साइन को मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करना पड़ता है, और ऐसा करने के लिए आपको फ्रैक्शन को रेसिप्रोकल करना पड़ेगा, उल्टा करना पड़ेगा। कहने का मतलब अगर यहाँ पे लिखा हुआ था A by B divided C by D, अगर मैं डिवाइड को मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करूँ तो इस ये काम करने के लिए हमको इसको रेसिप्रोकल करना पड़ेगा, मतलब डी बाई सी करना पड़ेगा। और एक बार जब ये हो गया तो फिर तो हम अभी तो सीखे ही हैं कि मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, कैसे करते हैं ऊपर वाले को ऊपर वाले से, तो A D upon B C solve. समझ में आ गया? एक एग्जाम्पल कर लो कोई भी एक फटाफट से जल्दी। मान लो लिखा हुआ है, तुम्हारा पहला क्वेश्चन है कि फोर बाई नाइन को डिवाइड करिए फाइव बाई ट्वेल्व से। जल्दी बताओ क्या करोगे? इस डिवाइड को मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करोगे तो लिखोगे four by nine into twelve by five. अब देखो सॉल्व होने वाला है क्या? हाँ, थ्री थ्री जा नाइन और थ्री फोर जा twelve, that means sixteen upon fifteen इसका आंसर हो गया। तो इन तरह के क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर लोगे, फिर वेरीफाई करना है वो भी कर लेना। उसके बाद फिर जो है सो बस चलिए आपको थ्री डी में जो है सो सारे ही क्वेश्चंस बन जाएंगे इसी पे बेस्ड। कुछ आपके वर्ड प्रॉब्लम वाले क्वेश्चंस भी हैं, मैं आपको एक बार बता देता हूँ। देखो उसमें क्या कह रहा है, वर्ड प्रॉब्लम वाले जितने भी क्वेश्चंस हैं, एक क्वेश्चन कहता है कि the product of two rational number is minus nine. ध्यान से समझो, एक रैशनल नंबर है मान लो ए बाई बी, और एक है, एक यहाँ पर है और एक यहाँ पर है, दोनों का प्रोडक्ट कितना है माइनस नाइन।
One of them is minus twelve, एक है माइनस ट्वेल्व बाई वन, अब दूसरे को क्या होना चाहिए, तो मान लो x is equal to minus nine, तो बताओ x is equal to क्या होगा। देखो बच्चों डिवाइड के इस तरफ अगर मल्टीप्लाई हो जाए जाके डिवाइड हो जाता है, यहाँ नीचे कुछ नहीं है तो वन है। अब इसको सॉल्व करोगे तो क्या लिखोगे, minus twelve x upon one is equal to minus nine, that means x is equal to minus nine upon minus twelve, minus minus cancel, nine upon twelve, solve कर लो थ्री बाई फोर, सॉल्व हो गया। तो इस तरह से जो है सो फिर एक कह रहा है कि question number six, by what rational number should be multiply minus fifteen by fifty six to get minus five by seven. समझिए आप इसको, बहुत ही ईजी ईजी क्वेश्चन है, समझते चलो फटाफट। देखो गिवन है कि by what rational number should we multiply minus fifteen upon fifty six को किस नंबर से मल्टीप्लाई किया जाए, तो मान लो एक्स से किया जाए ताकि मिल जाए minus five by seven. Solve करो, इसको इधर भेजो ऊपर और इसको नीचे भेजो, तो x is equal to minus five गुने फिफ्टी सिक्स अपॉन सेवन गुने माइनस फिफ्टीन, ये हो जाएगा एट और ये हो जाएगा माइनस माइनस करके थ्री, दैट मीन्स कि नंबर कितना आ गया आठ बाई थ्री। तो इस तरीके से आप सॉल्व कर लेना, पूरा का पूरा ये सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद देखो वन का एफ में क्या कह रहा है, वन के एफ में जो क्वेश्चन है वो किस पे बेस्ड क्वेश्चन हैं, फटाफट सॉल्व करना आज इसको। Find the rational number between one by four. देखो वन रेशनल नंबर, दो रेशनल नंबर्स के बीच के रेशनल नंबर्स को फाइंड करने के लिए बोला जा रहा है, ठीक है ना। एक कोई रेशनल नंबर आपको निकालना है। एक बात आप इसको याद रखो, मैं इसको बताता हूँ। Find the rational numbers between them. आप सिंपल करना आपको यही है। देखो एक लिखा हुआ है क्या वन बाई फोर और एक लिखा हुआ है क्या वन बाई थ्री। हाँ तो बच्चों कहाँ थे हम लोग? देखो क्वेश्चन इस तरह से थे कि अगर मान लो गिवन है ए बाई बी और एक फ्रैक्शन गिवन है सी बाई डी, हमको इसके बीच का कोई फ्रैक्शन निकालना है, रेशनल नंबर निकालना है। तरीका ये होता है, फॉर्मूला इसके लिए अप्लाई करना होता है आपको एक्स बराबर हाफ और इन दोनों का सम। दरअसल ये जो हाफ आप लगा देते हो ना, तो इसका कहने का मतलब होता है कि ये इस दोनों के कहीं बीच में आता है, तो इन दोनों को सम कर लोगे। जैसे अभी था वन बाई फोर और टू बाई थ्री, तो आप क्या लिखोगे इसमें half one by four plus two by three, जो आएगा इसको सॉल्व कर लोगे। अगर तुमसे पूछेगा दो रेशनल नंबर तो क्या करोगे, मान लो एक यहाँ पर है और एक यहाँ पर है, एक है मान लो टू और एक है थ्री, तो three plus two five by two यहाँ निकाल लोगे, और जब ये निकल गया तो फिर इसको मान लेना ए, इसको मान लेना बी, और लगा देना formula half five by two plus three. इस तरीके से इसके बीच का निकल जाएगा। अगर तीन बोलेगा तो इन दोनों के बीच में फिर एक निकाल लोगे, चार बोलेगा फिर इन दोनों के बीच में, इन दोनों के बीच में, तो इनफाइनाइट नंबर ऑफ तुम निकाल सकते हो। इसमें बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व हो सकते हैं इस तरीके से। चलिए उसके बाद देखिए फिर नेक्स्ट एक्सरसाइज में क्या कह रहा है। नेक्स्ट वाले एक्सरसाइज में जो क्वेश्चन है वो किस तरह से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। दो पूछ सकता है बीच का, तीन पूछ सकता है, हम इसको सॉल्व कर लेंगे सारे को।
चलिए देखिए उसके बाद कुछ जो है सो वो आपको वर्ड प्रॉब्लम्स पे बेस्ड क्वेश्चन पूछ रहा है। एक कह रहा है कि पहला क्वेश्चन है, एक रस्सी है जिसमें एक पोर्शन दिया हुआ है आपको twenty three by five metre का, दूसरा दिया हुआ है thirty three by ten metre का, तीसरा पूछ रहा है उसको एक्स मान लो, टोटल दिया हुआ है एलेवन मीटर का। अब हम इसको सॉल्व कर लेंगे, इन दोनों को सम करके उधर जाके घटा लेंगे एलेवन में से, तो एक्स निकल जाएगा। दूसरा क्वेश्चन देखो ध्यान से, ये भी उसी तरह से क्वेश्चन है। एक, एक पहले तो ड्रम में राइस को रख करके उसका वेट निकाल लिया है, फिर ड्रम का वेट निकाल लिया है, तो उसमें से राइस के राइस भरा हुआ ड्रम में से केवल ड्रम के वेट को घटा लोगे तो तुमको राइस का वेट निकल जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन जो है सो वो भी इस तरह से ही क्वेश्चन है। बास्केट्स में फ्रूट्स हैं, तीनों को सम करोगे तो नेट वेट आएगा, जिसमें से एक तुमको नहीं दिया हुआ है तो उसको निकालने के लिए दोनों को सम करके वहाँ ले जाके घटा लोगे। तो बच्चों मैं चाहता हूँ कि ये सब चीज़ें आप खुद से सॉल्व करें, थोड़ा सा मेहनत करें आप, इसलिए मैं इन चीज़ों को नहीं बता रहा हूँ पूरा पूरा, खुद से आप सॉल्व करोगे इसको बढ़िया से, ठीक है ना। इसके बाद आप जब देखोगे लास्ट एक्सरसाइज में वन एच में, तो वन के एच में क्या किए हुए हैं कि आपसे एम सी क्यू क्वेश्चन पूछ रहा है, आप उसको भी बनाओगे, छोड़ोगे नहीं। बहुत बच्चे एम सी क्यू छोड़ देते हैं, इसलिए बनाओगे कि जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं उसमें इस तरह के प्रश्न ही पूछे जाते हैं। पहला क्वेश्चन इसमें कह रहा है, देखो इस तरह से है कि माइनस फाइव बाई सिक्सटीन को जोड़ना है सेवन बाई ट्वेल्व से। पहला ऑप्शन दिया हुआ है minus seven by forty eight, दूसरा ऑप्शन दिया है वन अपॉन ट्वेंटी फोर, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है थर्टीन अपॉन फोर्टी एट और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है वन अपॉन थ्री। देखो ध्यान से, यह है क्या fifteen upon sorry five upon sixteen और यह है सेवन अपॉन ट्वेल्व। दोनों का एलसीएम लोगे तो आएगा फोर्टी एट, यहाँ पर सॉल्व करोगे तो तुमको क्या हो जाएगा, ये फाइव थ्री जा minus fifteen plus twenty eight, solve कर लोगे तो क्या हो जाएगा थर्टीन अपॉन फोर्टी एट। तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो है सो वो सही हो गया। तो इस तरीके से आप सब चीज़ों को सॉल्व कर लोगे। बच्चों खूब मेहनत करो, बहुत बढ़िया से पढ़ो, मैथ्स आपका इतना अच्छा हो जाए, इतना स्ट्रांग हो जाए कि कहीं भी कहने के लिए आपको हो कि आपने हमसे पढ़ा, हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से पढ़ा और आपको आपकी मैथ्स इतनी अच्छी हो गई, इंप्रूव हो गई। बहुत बढ़िया से बहुत मेहनत करिए। और जो आपको अगर कुछ भी डाउट्स होता है तो चैट वाले सेक्शन में वहाँ पर जाओ, डिस्कस करो। वहाँ पर और भी बहुत सारे बच्चे होंगे Class 8 के, उनसे डिस्कस करो, सर लोगों से पूछो, मेरा नंबर आपके पास है, फ़ोन करो सीधे। बहुत ज़्यादा जो है सो बढ़िया बढ़िया से पढ़िए, मन लगा के पढ़िए। Thank you.